सुप्रभाद प्यारे बच्चों आज हम प्रणायाम के विशे में बात करेंगे बेटा स्वास को अंदर लेना स्वास को बाहर छोड़ना और स्वास को रोकना इन तीनों क्रियाओं के सामोविक नाम को ही प्रणायाम कहा जाता है प्रणायाम शब्द मुख्यत है दो सब्दों से मिलकर बना है जिसमें की प्राण धन आयाम है प्राण का अर्थ है हमारी जीवने शक्ती तथा आयाम का अर्थ है नियंत्रन करना इस प्रकार प्राणायाम के द्वारा अपने प्राणों को नियंत्रित एवं शंतुलित करना ही प्राणायाम कहलाता है प्राणायामों के तहट आज हम दो मुख्य प्राणायामों के विशे में बात करेंगे जिसमें सर्वपर्थम है ब्रामरी प्राणायाम तत्पच्चात शीतली प्राणायाम तो आईए बात करते हैं ब्रामरी प्राणायाम सर्वपर्थम किसी भी सुखासन में आप बैठ जाएंगे या अपने दाहिने पैर को अपने बाएं पैर के थाई के उपर रखेंगे और अपने बाएं पैर को अपने दाहिने पैर के थाई के उपर रखेंगे मन शान एकाग्र तत्पश्चात अपने हाथों को उठाएंगे और अपने दोनों अंगुठों से अपने कानों के छेत के उपर रखेंगे अपने हाथ की तीनों उंगलियों को अपनी आखों के उपर रखेंगे और अपनी सबसे छोटी उंगली को अपने नाख के सीध में रखेंगे बेटा अब जैसे की प्रणायाम का नाम है भ्रामरी प्रणायाम अर्थात भौरे की जैसे गुंजन वाला प्रणायाम तो यहाँ पे आपको भौरे की तरह आवाज करनी है स्टार्ट करेंगे एक बार और इसी को आप निरंचर पाँच से दस बार का अभ्यास करेंगे तत्पश्या अपने हाथों को आपस में मिलाएंगे आखे निरंतर बन दोनों हतीलियों को आपस में रगड़ेंगे जोर से रगड़नी है बिटा आपने ताकि उनमें गरमाहर पैदाओ अपनी आखों के ऊपर रखेंगे और धीरे धीरे अपनी आखों को अंदर खोलेंगे ताकि प्रणायम के दौरान जो भी उर्जय प्राप्त हुई है वह थीरे हाथे यह से रिफ्लेक्ट ओकर परिबर्तित्ट कर दुबार्यों हैं प्रवेश्कर्याई प से हाथों को नीच्छ करेंगे शान इसी करम में अब हम करेंगे सीतली प्रणायाम अर्थात शरीर को थंड़क पहुंचाने वाला प्रणायाम यह प्रणायाम मुख्यता ग्रिस्म रितु में किया जाता है जिससे कि हमारों शरीर निरंतर सितलता प्रणायाम के लिए शरू प्रणायाम आप अपनी जीप को बाहर निकालेंगे फिर उसको थोड़ा सा फोल्ड करेंगे तो फिटा अपनी जीप को बाहर निकालेंगे पूरा जीप बाहर निकालने है आपने और फिर उसको थोड़ा सा मोड देंगे और जीप से अंदर के और सांस भरेंगे पूरा जीप आपने पूरी बाहर मिकानी है उसको फोल्ड करिए लंबाई में आपने उसको मोड़ना है ना कि उसको उपर की तरफ से फोल्ड करना है ओके बिटा अब सांस को अंदर की तरफ खीशते हुए आपको जहाँ भी सीतलता का परतीक होगा यहां पर यह दीरे से वापेस शान तो बिटा तो बिटा आज हमने दो प्रणयामों के विशे में बात की उनको देखा और समझा आप इन दोनों प्रणयाम को अच्छे से देखेंगे और इनकी वीडियो बनाकर मेडम को सैंड करेंगे आपके बिटा आपके बिटा